Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं समोसा रेसिपी, वो भी मटर के साथ। जी हाँ, मटर आलू का समोसा हम बनाएँगे। अभी ठंड में मटर का सीज़न है, बहुत अच्छे मटर आ रहे हैं, तो हम इसी को यूज़ करके बनाएँगे समोसा, जो बहुत ही टेस्टी बनेगा, इतना क्रिस्पी बनेगा और एक अलग डिज़ाइन से मैं आपको इसे बनाना सिखाऊँगी, जो बहुत ही देखने में अट्रैक्टिव लगता है। तो इसको कैसे मोल्ड करना है, आसानी से आप इस डिज़ाइन को मोल्ड कर सकते हैं और इसको कैसे क्रिस्प और टेस्टी फ्राई करेंगे, वो सारे मैं टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बताऊंगी। आप इसको ज़रूर फॉलो करें, बहुत आसानी से बन जाता है। आप इसको डिज़ाइन में मोल्ड भी कर पाएंगे और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी फ्राई भी कर पाएंगे इस तरीके से। तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें, पूरा वीडियो देखें और अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें आगे के अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया है यहाँ पे one fourth cup oil, refined oil है, आप कोई भी रिफाइंड oil ले सकते हैं। साथ ही मैंने एक कप मैदा और एक कप आटा लिया है। आप चाहें तो दोनों कप मैदा या फिर दोनों कप आटा में बना सकते हैं। इसके साथ ही मैंने वन टीस्पून नमक लिया है और वन टीस्पून ली है ajwain. तो चलिए सबसे पहले हम आटा लगा लेंगे, समोसे का dough तैयार करेंगे। इसका dough बहुत सॉफ्ट नहीं होता है, थोड़ा हार्ड होता है ताकि इसकी शेप हम दे पाएँ। तो आप ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा गीला इसको नहीं करना है, शुरू में थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के ही हमें इसे गूंदना है। तो मैंने नमक और ajwain मिला लिया है आटे में और अब हम इसको मिक्स करके डालेंगे oil. इसमें मैं डाल देती हूँ oil और उसको भी हम अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे ताकि एक मोइन आ जाए, खस्तापन आटे में आता है। अगर आप सीधे ही पानी डाल के तेल के साथ गूंदेंगे तो वो खस्तापन नहीं आएगा। तो सबसे पहले oil को आटे में मिलाएं, मिक्स करें अच्छे से और देखिए इस तरीके से वो लड्डू बनने लगता है। तो इससे हमें पता चलता है कि हमारा आटा अच्छा खस्ता हो गया है। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हैं हम और इसको गूंदते हैं अच्छे से dough में। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा हार्ड ही आप लगाएं, सॉफ्ट ना करें। तो देखिए इस तरीके से हमारा dough एकदम तैयार है। इस पर मैं थोड़ा सा oil लगा के इसको रख दूंगी दस मिनट के लिए रेस्ट करने, ताकि ये और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो चारों तरफ मैंने oil लगा लिया है इसमें, ये देखिए अच्छे से। और अब हम इसको ढक देंगे दस मिनट के लिए। आगे पीछे अच्छे तरह से oil लगा लें आप इसको और इसको ढक दें। तो चलिए अब मैं एक मसाला तैयार करूंगी समोसे का। बहुत ही टेस्टी इसका मसाला तैयार होता है, इससे समोसे में जान आ जाती है। तो मैंने लिया है दो टेबल स्पून साबुत धनिया, वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन टेबल स्पून saunf, वन टेबल स्पून काली मिर्च और तीन से चार साबुत मिर्च। इसके साथ ही मैंने दो हरी मिर्च को काट लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट कर लिया है और थोड़ा सा लिया है हरा धनिया।
और इसके साथ ही मैंने कुछ मसाले लिए हैं, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून चाट मसाला और वन टीस्पून अमचूर पाउडर। सबसे पहले इसका एक सूखा मसाला तैयार करेंगे। जो हमने ड्राई Ingredients लिए थे सबको हम रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा रोस्ट करना है ताकि इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए और ये अच्छे से हमारा क्रश हो जाए। तो बस कुछ सेकंड के लिए हम इसको रोस्ट करेंगे लो फ्लेम पे। हल्का सा कलर चेंज होगा, इसमें खुशबू आने लगेगी। बस इतने ही रोस्ट करना है हमें और इसको हम क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में इसको पीस भी सकते हैं, पाउडर भी कर सकते हैं, मगर बहुत फाइन पाउडर ना बनाएं, हल्का दरदरा ही पीसें इसको। तो मैं इसको क्रश कर रही हूँ इस तरीके से, आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसका। देखिए इस तरीके से हम हल्का इसको दरदरा कूट लेते हैं। तो देखिए हमारा मसाला एकदम अच्छे से तैयार हो गया है। मैंने बॉयल आलू करके रखे हैं, ये छः medium साइज़ आलू हैं, लगभग आधा किलो हैं ये, और इसको मैंने बॉयल कर लिया है। इसको अच्छे से आप मैश कर लें आलू को। और अब हम इसका मसाला तैयार करेंगे स्टफिंग का। तो मैंने तीन टेबल स्पून इसमें oil डाला है और सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी ज़ीरा वन टीस्पून। हल्का सा ज़ीरा हो जाए फिर मैं इसमें हरी मिर्च डाल दूँगी जो हमने काट के रखी थी, उसको फ्राई कर लेंगे हल्का सा। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक जो ग्रेट करके रखी थी हमने, वो भी हल्की सी फ्राई कर लेंगे। अब इसमें बॉयल किए हुए आलू डाल देते हैं मैश किए हुए, और इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी मटर एक कप जो मैंने बॉयल करके रखे हुए थे अलग से, वो मैं इसमें डाल दूंगी। और अब हम इसमें सारे सूखे मसाले डालेंगे, नमक, अमचूर पाउडर, गरम मसाला पाउडर, चाट मसाला और जो हमने क्रश किया हुआ मसाला रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। पहले आप थोड़ा डाल के देख लें, अगर आपको कुछ कम लगे तो आप फिर इसमें और मिला सकते हैं। ये मसाला आप चाहें तो बना के स्टोर भी कर सकते हैं ताकि जब आपका दिल करे आप झटपट इससे समोसे बना सकें। तो देखिए हमारा आलू मसाला बिल्कुल तैयार है। इसमें मैंने डाल दिया हरा धनिया, साथ में मिक्स कर देते हैं और हमारी स्टफिंग बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब ये देखिए हमारी स्टफिंग तैयार है, इसको हम ठंडा कर लेंगे और अपने आटा जो हमने dough रखा था रेस्ट करने के लिए उसको हम चेक कर लेते हैं। देखिए अच्छा सा सॉफ्ट हो गया है। इसको हम थोड़ा सा मुक्की और लगा लेंगे, अच्छा सा गूंद लेंगे और अब इसके समोसे के लिए गोले हम अलग-अलग पेड़े निकाल लेते हैं। जिस साइज़ के आपको समोसा बनाना है उसी हिसाब से आप पेड़ा निकालें, छोटा बड़ा। तो मैं थोड़े बड़े साइज़ के बना रही हूँ इसलिए मैंने बड़े पेड़े लिए हैं। इसको रोल कर लेते हैं हम।
आप चाहें तो सूखा आटा या तेल लगा के भी रोल कर सकते हैं। इसको हम बहुत पतला बेलेंगे और लंबे साइज़ में बेलना है आपको, इसे राउंड में नहीं बेलना है, थोड़ा लंबे साइज़ में ओवल शेप में हम इसे बेलेंगे। आ, तेल लगा लें बेलन पे ताकि चिपके ना। हम इसमें सूखा आटा नहीं लगाएंगे क्योंकि जब ये तलेंगे तो उससे सूखे आटे से हमारा oil ख़राब हो जाता है, फिर हम उसे यूज़ नहीं कर सकते, काला पड़ जाता है। इसलिए हम इसे oil लगा के बेलेंगे ताकि हम उसको बचे हुए तेल को यूज़ कर सकें। तो देखिए मैं इसमें डिज़ाइन बनाने के लिए ऐसे कट कर रही हूँ। ऊपर से आपको बिल्कुल अलग से कट नहीं करना है, बीच में आधे हिस्से में ही इसको ऐसे लाइन से कट करना है और आधा हम हिस्सा छोड़ देंगे। नीचे साइड पे किनारे पे आप पानी लगा लें उंगली से इस तरीके से ताकि चिपक जाए। इसको पलट लेंगे और किनारे से हम इसको चिपका देंगे। देखिए ऐसे अच्छे से आप चिपका दें इसको, तो ये आपकी डिज़ाइन बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गई। अब इसको पलट लीजिए, जिधर डिज़ाइन नहीं है, कट नहीं है, वहाँ हमें स्टफिंग करना है। इसके किनारों पे भी हम पानी लगा लेंगे दोनों साइड पे ताकि तिकोन शेप हम इसको दे पाएँ समोसे की, इस तरीके से। और इसके कोने आप इसको चिपका लें अच्छे से। ये देखिए ऐसे बहुत आसानी से आप बना लेंगे। एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, बिल्कुल आसानी से आप इसे बना सकते हैं। इसका किनारा आप अच्छे से चिपका लें ताकि फ्राई होने के टाइम ये खुल ना जाए, ये आपको ज़रूर ध्यान देना है। अब इसमें स्टफिंग भर दीजिए अपनी, जो आपने आलू का मसाला बनाया है उसको अच्छे से भर दीजिए और हल्का सा ऊपर से हम खाली रखेंगे ताकि हम उसको किनारे को चिपका पाएँ। तो देखिए ऐसे उंगली से दबा के मैंने भर दिया और किनारे पे लगा लेंगे पानी इस तरीके से। और अब इसको ऐसे उंगली से चिपका दीजिए अच्छे से। आप देखिए ध्यान रखिए कि इसको चिपकाना है, नहीं तो अगर ये खुल गया तो पूरा मसाला स्टफिंग आपके oil में निकल आएगा, पूरा oil ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप इसका ज़रूर ध्यान रखिए कि अच्छे से चिपका होना चाहिए। ये देखिए बिल्कुल आसानी से तैयार हो गया। इस तरीके से आप सारे समोसे तैयार कर लें। ये देखिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो चलिए अब मैं आपको सिंपल समोसा भी बनाना सिखाती हूँ। ऐसे ओवल शेप में मैंने एक पेड़ा बेल लिया है रोटी और इसको बीच में से हाफ कर लिया है। तो जिधर से हाफ किया है उधर हम पानी लगा के इसको तिकोनी शेप दे देंगे और गोल साइड को हम नीचे रखेंगे। देखिए इस तरीके से इसको भी हमें अच्छे से चिपका लेना है, बिल्कुल अच्छे से। और इसको हम स्टफिंग भरेंगे। अब हाथ में रख लीजिए इस तरीके से। जिधर आपने चिपकाया है उसको अपनी अंगूठे की तरफ रखिए और इस तरीके से आप इसमें स्टफिंग भर लीजिए। बहुत आसानी से बन जाता है समोसा, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बना था ये। इस तरीके से आप स्टफिंग भर लें और अब किनारे पे हम लगा देंगे इसके पानी। स्टफिंग को अच्छे से अंदर भर लें और किनारा थोड़ा हम ऊपर खाली रखेंगे, इस पे लगा देंगे पानी और अब हम इसको चिपका देंगे। देखिए इस तरीके से।
अगर आप बीच में से एक फोल्ड देते हैं तो ये अच्छे से हमारी शेप आ जाती है तो आप एक बीच में से फोल्ड देते हैं और इस तरीके से देखिए इसको चिपका दीजिए। बहुत आसानी से बन जाता है ये देखिए, बिल्कुल। और आप घर में बनाते हैं तो अपने हिसाब से हम इसमें मसाले डाल सकते हैं। मिर्च मसाला कम खाते हैं तो हम अपने हिसाब से इसमें कम डाल सकते हैं। मार्केट में जो मिलता है वो तीखा भी होता है तो इसलिए आप घर में बनाना प्रेफर करें और घर में आसानी से इसे बनाएँ। कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है, उसमें डाल दी oil. Oil बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा होना चाहिए गर्म। लो फ्लेम पे आपको तलना है। अगर आपको क्रिस्पी समोसे तलना है बहुत अच्छे एकदम हलवाई स्टाइल में तो आपको oil का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। बिल्कुल भी तेल गर्म नहीं होना चाहिए, बहुत हल्के गर्म में आपको समोसे डालने हैं और लो फ्लेम पे हमें इसे अलट पलट के गोल्डन कलर में देखिए तल लेना है। तो समोसे बिल्कुल तैयार हैं, इसी कलर के गोल्डन हो जाए आप इसको निकाल लें। इसी तरीके से हम सारे समोसे तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हैं और इतना टेस्टी बना था ये, गर्मा गर्म आपका जब दिल कहे तब आप उठें और घर में आसानी से इसको बना सकते हैं। बॉयल्स आलू तो सबके घर में रहते ही हैं, आ, मेरे फ्रिज में तो हमेशा बॉयल आलू पड़े रहते हैं, इसलिए मुझे जब दिल करता है मैं इसको बनाती हूँ। आप भी इसको ट्राई करें और मुझे बताएं, फीडबैक दें कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी, तब तक बाय बाय।